पहले तो हैप्पी टीचर्स डे। तो आज का वीडियो जो मैं कर रहा हूँ आपके लिए पॉडकास्ट है कि जिसमें हम बात करेंगे कि कैसे proud to be a civil engineer आप कह सकते हो, क्योंकि सिविल इंजीनियरिंग बहुत अच्छी स्ट्रीम है, बहुत अच्छी ब्रांच है। और इसी में आज मैं बात करूंगा कि आ, लगा लो मैं अपना बताता हूं कि जैसे मैंने स्टार्ट किया, ये वीडियोस आप देख चुके होंगे, काफ़ी चीज़ें उस वीडियोस में भी मैंने बात की है, तो आज की वीडियो में भी बात करूंगा, थोड़ा मोटिवेट करने की कोशिश करता हूं मैं आपको। एज ए टीचर आपका मेरा थोड़ा फ़र्ज़ है कि मोटिवेट रहो, जितनी हेल्प हो सकती है मैं शायद कर रहा हूँ आपकी जॉब के रिलेटेड या नॉलेज के रिलेटेड, जितना हो सके उतना कर रहा हूँ। लेकिन अगर हम बस क्वेश्चन की बात करें, काफ़ी बच्चों ने क्वेश्चन पूछे हुए थे कि जॉब नहीं मिल रही है, फ्रस्ट्रेशन काफ़ी ज़्यादा है, तो क्या करना है। मतलब फ्रस्ट्रेशन मेरे को पता है काफ़ी ज़्यादा होती है। जैसे मेरी डिग्री कंप्लीट हुई थी तो छः से सात महीने जो मेरे थे, मैं गवर्नमेंट की प्रिपरेशन करने लग पड़ा। उसी दौरान फ्रस्ट्रेशन स्टार्ट हो गई थी। क्यों स्टार्ट हो गई थी कि जम्मू एंड कश्मीर में से मैं बिलोंग करता हूँ और उस टाइम जेई सिविल मतलब जूनियर इंजीनियर सिविल की मैं तैयारी कर रहा था, जेके एसएसबी की, मतलब स्टेट लेवल पे कर रहा था, एसएससी की नहीं। तो एग्ज़ाम एक साल गया, दो साल, तीन साल, ऐसे एग्ज़ाम नहीं हो रहे थे। मतलब लास्ट जब मेरी डिग्री कंप्लीट हुई उससे दो साल पहले जेई की पोस्टें आई थी, उसके चार साल तक कोई नहीं आई थी और छः महीने बाद पता चला नोटिफिकेशन आने वाली है, नहीं आई। ऐसे ही थोड़े टाइम चला, मतलब एक साल हो गया मेरे को, डेढ़ साल हो गया, मैं डेढ़ साल तक जॉब नहीं थी मेरे पास। लगा लो जॉब एक था ऑफर, लेकिन मैं गया नहीं, मेरा था कि कुछ अच्छा करेंगे। लेकिन फिर मेरी जॉब मिली, मतलब फ्रस्ट्रेशन में भी काफ़ी था, लेकिन एक मोटिवेशन रखी थी कि मेरे को करना है, क्योंकि अभी मैंने डिग्री की है, चार साल लगा, लगाए हैं, रिलेटिव्स का भी होता है थोड़ा प्रेशर तो रहता है थोड़ा, मतलब फ्रस्ट्रेशन रहेगी, लेकिन आपको उस चीज़ से बाहर निकलना है। और तब मैं निकल गया और आज अच्छा, मतलब अच्छी सैलरी है, अच्छी इनकम है, अच्छे सोर्सेज हैं। तो यही होता है, मतलब इस टाइम अगर आप स्टूडेंट हो, फ्रेशर हो, जहाँ अभी जॉब नहीं मिल रही है, फ्रस्ट्रेशन काफ़ी होगी, लेकिन उस चीज़ को हावी मत होने दो। करना क्या है, थोड़े एफर्ट करने, एफर्ट किस हिसाब से करने हैं आपको, एक तो स्किल गेन करो। डिग्री में कुछ नहीं मिला हमें, ना मेरे को मिला था, ना आपके काफ़ी नहीं, काफ़ी कॉलेज अच्छे हैं जहाँ मिला भी होगा, लेकिन स्किल अपने गेन करो, फिर जॉब को सर्च करते रहो। आजकल ऑप्शन काफ़ी ज़्यादा है, मतलब मैं बोल रहा हूँ चार से पाँच साल पहले इतने ऑप्शन नहीं थे जितने अभी ऑप्शन है। तब ना इतना इंटरनेट था, ना जॉब सर्च, मतलब हम डिपेंडेड किस पे थे, हम थे कंसल्टेंसी पे डिपेंड। तब इतना जॉब के रिलेटेड ऑनलाइन पोर्टल इतने थे, लेकिन नॉलेज नहीं था, क्योंकि नेट इतना ज़्यादा नहीं था। नेट का एक्सपेंशन हुआ, जियो जब आई तो उसके बाद काफ़ी एक्सपेंशन हुआ है, लेकिन जहाँ जम्मू एंड कश्मीर में इतना ज़्यादा तब नहीं था, हम कंसल्टेंसी पे डिपेंड थे और कंसल्टेंसी तब सिर्फ पैसे लेती थी, मेरे ख्याल में काम नहीं करती थी। तो अभी स्किल आपको मिल जाते हैं, स्किल आपको गूगल से मिलते हैं, आपको यूट्यूब से मिलते हैं, आपको वेबसाइट से मिलते हैं, आपको कोर्सेज से मिलते हैं, आपको इंटर्नशिप्स मिलती हैं, आपको ट्रेनिंग मिलते हैं। आप मतलब स्किल आप कहीं से भी ले सकते हो। इस समय बहुत ऑप्शन है, अब बस आपको स्किल गेन करने हैं। जॉब सर्च के लिए हमारा प्लेटफॉर्म है, काफ़ी प्लेटफॉर्म है, इंडीड है, नौकरी डॉट कॉम है, टाइम्स जॉब्स है, और भी ऐसे हंड्रेड प्लेटफॉर्म है। लेकिन देखना जेन्युइन अप्लाई करना, क्योंकि जैसे ही मैंने देखा मोस्टली आजकल इन प्लेटफॉर्म पे कंसल्टेंसी का प्रकोप काफ़ी ज़्यादा है, तो वहाँ हो सके तो कंपनी की वेबसाइट ढूंढ के वहाँ अप्लाई करो। दूसरा यहाँ LinkedIn पे प्रोफाइल करो, LinkedIn पे अभी जेन्युइन जॉब्स मिल जाती हैं, तो वहाँ थोड़ा फोकस रखो। बाकी इंटर्नशिप और अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग करते रहो। दूसरा देखो, बच्चों को हो रहा है, जो बच्चे जॉब कर रहे हैं उनका भी कमेंट्स थे कि सर जॉब कर रहे हैं, बारह घंटे नौकरी है ना, सैलरी अच्छी है, तो क्या करें। देखो मैं जब गया था, मैंने जैसे लास्ट वीडियो में भी आपको कहा था, जो पॉडकास्ट हमारा पुराना पॉडकास्ट था, कि मेरे को तीन चार मंथ बाद ऐसा लग रहा था कि जॉब छोड़ देनी चाहिए यार। बारह घंटे मैंने बी टेक की है, दस पंद्रह लाख रुपए खर्च किए और मैं पंद्रह हज़ार की नौकरी कर रहा हूँ और बारह से तेरह घंटे काम कर रहा हूँ, तो क्या है, कुछ नहीं है। लेकिन तब थोड़ा स्टेबल किया माइंड को मैंने कि नहीं, मैंने आ, सुना हुआ था, मेरे भी टीचर एक काफ़ी अच्छे टीचर थे मेरे, तो उन्होंने एक चीज़ मेरे को ज़रूर कही थी कि स्टार्टिंग में आपको हार्ड वर्क करना पड़ेगा। अगर हार्ड वर्क इस फील्ड में नहीं करोगे, क्योंकि इसमें क्या है, हमें एजुकेशन हार्ड वर्क की ज़रूरत वहाँ नहीं पड़ती है जहाँ आपके पास स्किल होते हैं, जहाँ आपके पास अच्छा नॉलेज होता है। लेकिन इसमें ना कॉलेजेस अच्छे थे, ना नॉलेज अच्छा था, ना खुद एफर्ट, आइडिया आइडिया ही नहीं था यार। मोस्टली अभी मैं देखता हूँ साठ से सत्तर परसेंट civil engineers को यही आइडिया नहीं है कि आपको करना क्या है जाके अभी, मतलब चार साल जब जहाँ तीन साल कंप्लीट हो जाएंगे आगे करना क्या है, साठ से सत्तर परसेंट civil engineers को यही नहीं पता है। तो यही चीज़ होता है, अगर हमें पता ही नहीं है तो क्या कर पाएंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, हार्ड वर्क करना पड़ता है। हार्ड वर्क इस तरह से, मैं आपको स्टोरी बताता हूँ एक, ठीक है। जब मैं ए, एक से मेरा एक साल हुआ था मेरा ये उस कंपनी में, तो मेरे को एक नई लोकेशन में जामनगर में डाला गया, वहाँ एयरलाइंस के अंडर। तो वहाँ काम था मेरा स्टील डिटेलर का था, बार बेंडिंग स्केड्यूल का काम था। और मेरे को इतना एक साल में इतना, क्योंकि एक्सपोजर मिला ही नहीं था ना, सीनियर से सीखने को मिला था इतना, थोड़ा बहुत कुछ सीनियर्स थे जिन्होंने हेल्प की थी, सिखाया था, तो वो आ, मेरे को वहाँ डाला गया स्टील डिटेलर में। और वहाँ पे मैंने 42 और भी काम किया है। मतलब मैं आज मॉर्निंग में किया हूँ, पूरा दिन वहाँ रहा, रात को वहीं रहा, दूसरे दिन वहाँ रहा, तीसरे दिन मैं शाम को घर जा रहा हूँ, क्योंकि वहाँ वर्कलोड इतना होता था कि मतलब कास्टिंग हमें जल्दी से जल्दी करनी है, उसके लिए उससे पहले तो स्टील का काम होना चाहिए था। और मतलब बयालीस बयालीस घंटे मैंने काम किया है। तो हार्ड वर्क से ही शायद मैंने सीखा भी है, जो भी मेरे को अभी आता है तो मैं दिन रात काम किया हूँ। मोस्टली बारह घंटे तो मेरी जॉब रही है। दो साल मैंने पहले जो रखी है ना, मेरी सोशल लाइफ थी, फ्रस्ट्रेट था पूरा।
मोटिवेशन यही थी कि बस दो साल बाद मेरा सही हो जाएगा और ऐसा होता है। अगर दो से तीन साल आप कंपनी में लगा देते हो तो आपका अच्छा हो जाता है। मेरे ख्याल में तो ये होता है। बाकी अभी आ, कई कमेंट्स आते हैं कि सर नहीं तीन से चार साल हो गए पाँच साल हो गए। लेकिन उस पाँच सालों में आपने क्या किया होगा इसको ऐसे जॉब लिया होगा कि मेरे को एक मतलब ये बारह घंटे निकाल ऐसा नहीं करना। दो साल तो वर्क हार्ड मतलब खतरनाक काम करना है। तो फिर आप आगे बढ़ सकते हो। ये मेरे ख्याल में आपको ये फॉलोअप करना है। और देखो, इस फील्ड में सैलरी तो इस फील्ड में सैलरी थोड़ी कम आईटी आईटी के हिसाब से मतलब इसमें सैलरी हमें कम मिलती है। और जैसे पाँच से छः साल का एक्सपीरियंस होता है तो सत्तर अस्सी हज़ार सिविल इंजीनियर पहुँचते हैं कुछ। कईयों को तो वही तीस से चालीस हज़ार मिल रहा होता है। तो इसको क्या, कैसे काउंटर करना है, ये भी क्वेश्चन थे मेरे को काफ़ी। तो इसमें देखो एज ए सिविल इंजीनियर आपको काउंटर कैसे करना है? पहले तो आप फील्ड का दो से तीन साल आप लगाइए, फील्ड का अच्छे से सीख लीजिए। फिर अभी ऑप्शन है आपके पास पार्ट टाइम के काफ़ी ऑप्शन होते हैं। पार्ट टाइम में क्या ऑप्शन है आपके पास? पार्ट टाइम में कुछ भी कर लीजिए, यूट्यूब करिए, ब्लॉग राइटिंग करिए, जहाँ सॉफ्टवेयर काफ़ी प्लेटफॉर्म है, अपवर्क है, ग्रेड अप है, तो उन पे अपना बना लीजिए अपना प्रोफाइल और आपको काम मिलता रहेगा। और ये काम कै, कैसे मिलेगा, इसके लिए भी आपको एक स्पेशलिस्ट, मतलब एक स्पेशलिस्ट बनना ही पड़ेगा किसी चीज़ में। लगा लो कोई सॉफ्टवेयर में आप प्लानिंग का कुछ सीख लीजिए, प्राइमावेरा वगैरह सीख लीजिए, बिलिंग सीख लीजिए, सर्वेइंग सीख लीजिए, एस्टिमेशन सीख लीजिए, तो आपको काम मिलता रहेगा। मतलब जॉब के साथ अगर आपको एक्स्ट्रा मनी कमानी है, आप सोच रहे हो कि मेरे को कुछ आगे करना है, तो इसके लिए आपको करना पड़ेगा। मतलब आप स्किल सीखते रहिए, साथ में कोर्सेज लेते रहिए। ऑनलाइन कोर्सेज आजकल काफ़ी प्लेटफॉर्म है। और एक मेरा एक मेरे साथ मैं आपको बताता हूँ, मेरे साथ एक इंजीनियर था, सिविल इंजीनियर था, आजकल वो कनाडा में है। तो उन्होंने क्या किया था, मतलब मेरे से ए, एक साल सीनियर थे वो, तो वो साथ में मतलब बारह घंटे वहाँ जॉब करते थे मेरे साथ। फिर वो शाम को मतलब रात को एक से दो घंटे वो उन्होंने रिविट सीखा, काफ़ी सॉफ्टवेयर सीखते गए, करते गए करते गए, उनके पास एक्सपीरियंस हो गया उस चीज़ का, रिविट का और उसका। और एक एमएनसी कंपनी थी बाद में उनमें, क्योंकि उनके पास चार साल का एक्सपीरियंस भी था और सॉफ्टवेयर का अच्छा हैंड था उनमें, तो उन्होंने इंटरव्यू दिया और उनकी सिलेक्शन हो गया। कनाडा में है, सैलरी काफ़ी अच्छी है, तीन से चार लाख रुपए सैलरी वहाँ ले रहे हैं वो। तो यही चीज़ होती है, आपको एफर्ट्स करने पड़ेंगे, आपको वर्क हार्ड करना पड़ेगा, तभी कुछ हो पाएगा। बाकी अगर मैं कहूँ कि आप बैठे रहोगे, कोसते रहोगे अपने आप को, तो उससे कुछ नहीं होगा। और इसके लिए मतलब एक ये फील्ड ऐसी है ना, आप जब काम करोगे ना साइट पे, क्या मज़ा आता है साइट पे। आज भी मैं याद करता हूँ चीज़ें, क्योंकि जब साइट पे मैं काम करता था बहुत, मतलब एक तो टफ तो था, बारह घंटे काम भी होता था, लेकिन आज याद आती है वो चीज़ें तो मज़ा आ जाता है कि कुछ किया है, मतलब कुछ, क्योंकि कंस्ट्रक्ट किया है काफ़ी चीज़ें। अभी लास्ट, अभी रिसेंट जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट जू है जामनगर में, उसकी कंस्ट्रक्शन में थे हम लोग। तो अभी लगता है कि नहीं कुछ कंस्ट्रक्ट करके आए हैं और बता भी सकते हैं बाद में फ्यूचर में बच्चों को या जिस जिसको भी फ्रेंड को कि इसमें मेरा हाथ भी है, मैं भी इसमें हेल्प की हूँ। और इस चीज़ पे आपको प्राउड होना चाहिए एज ए civil engineer. और प्राउड तभी होगा अगर आप इस चीज़ को एज ए जॉब नहीं लोगे। इसको आपको लेना प्रोफेशन है मेरा भाई, और इसमें इस प्रोफेशन को अच्छा कैसे बना सकते हैं, इसमें डे डेली आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा और आपको डेली सीखना है, फ्रस्ट्रेट नहीं होना, डेली सीखना है। जितना सीखते जाओगे उतनी ग्रोथ मिलती जाएगी, उतनी सैलरी आपको मिलती जाएगी, ये पक्की चीज़ है। और अगर मैं बात करूं, अगर जो बच्चे डिग्री में हैं, अभी डिग्री कर रहे हैं, तो उनको मैं अभी से कहूँगा, आप फर्स्ट ईयर में हो, सेकंड थर्ड हो, तो अभी से इंटर्नशिप स्टार्ट कर दो भाई। इंटर्नशाला, AICT, अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग, हर जगह क्या करो, अप्लाई कर लो, मतलब पढ़ते जाओ। क्योंकि अगर हम बात करें बुक्स की, अगर थ्योरेटिकली करना है तो कंक्रीट टेक्नोलॉजी हो गया, बिल्डिंग मटेरियल BCMD हो गया, और फिर हम बात करते हैं डिज़ाइंस हो गए, सर्वे सर्वेइंग का टॉपिक्स हो गए, ये तीन चार बुक्स है ना, इनको अच्छे से पढ़ो। BCMD तो मेरे ख्याल में ज़रूर पढ़ना अच्छे से, अच्छा खासा BCMD। और अभी से नोट्स बनाओ थोड़े प्रैक्टिकली। हमारे चैनल पे भी काफ़ी वीडियो और भी काफ़ी चैनल है यूट्यूब पे, मेरे ख्याल में छः से सात यूट्यूब पे ऐसे चैनल है जो फ्री में सिखाते हैं, अच्छे से प्रैक्टिकली हिंदी में सिखाते हैं, तो उनको भी फॉलो करो, सीखो यार और गेन करते जाओ स्किल। जैसे ये सीख के निकलोगे ना तो इंटरव्यू में, किसी भी इंटरव्यू में बैठोगे एज ए फ्रेशर, तो आप रिप्लाई कर सकते हो प्रैक्टिकली चीज़ों को, क्योंकि यूट्यूब पे आजकल काफ़ी चीज़ें आ गई हैं। दूसरा कोर्सेज में आपको काफ़ी एक्सपोजर मिल रहा है। तो आज का वीडियो इसीलिए था कि थोड़ा मोटिवेट कर सकूं और थोड़ा रास्ता शायद दिखा सकूं कि क्या करना चाहिए। तो ये ऑप्शन है, ये मैंने कंस्ट्रक्शन फील्ड में बताया आपको। ऐसे ही अल्टरनेट मेथड भी बहुत है, अल्टरनेट चीज़ें भी बहुत हैं। आप डिज़ाइनिंग में जाइए, खुद का बिजनेस खोलिए, उसके लिए क्या है आपको थोड़ा रिपोर्ट, अपना पूरा एक प्रोफाइल बनाना पड़ेगा, एक पूरा आपको लगा लो एक रास्ता, एक आपने आपको दो से तीन महीने देने हैं। उनसे दो से तीन महीने में एक तो चीज़ आपको करनी है कि आपको सोचना है करना क्या है, दूसरा आपको उस चीज़ का नॉलेज लेना है, तीसरा उसका पूरा एक प्रोजेक्ट बनाइए कि मेरे को ऐसे ऐसे करना है और उस रास्ते पे चल पड़िए। और उस रास्ते के बाद आपकी सक्सेस भी है, आपको सैलरी भी है, सब कुछ है, बस थोड़ा फोकस रहो। मैं बोलता हूँ एक से दो साल, मतलब एक से दो साल नहीं बोलता मैं, छः से छः महीने से एक साल तक आप गायब हो जाओ, कुछ भी करो, मतलब पूरा उसी चीज़ पे फोकस करो, तो आप सक्सेस ज़रूर होंगे। तो अभी मैं अलविदा लेता हूँ, आई होप थोड़ा आपको सिखा पाया हूँ। तो थैंक यू, और चैनल को सब्सक्राइब करो जो बच्चे नहीं किए हुए हैं, दोस्तों के साथ शेयर करो, शायद आपको काफ़ी चीज़ें यहाँ पे सीखने को मिलेंगी। Thank you guys.